गुण बार्निंग स्चुडेंट मैं सल्फ रेतिका तुडे आई विल टीच यू मैथ एंड लेट्स विल स्चार्ट विद एक्सरसाइज 3.2 पीछे हमने चैप्टर 3 एक्सरसाइज 3.1 करी थी और यह आपका सब्ट्रेक्शन के सम थे आशा करती हूं कि आप सभी ने बच्च एक्सरसाइज 3.1 करी थी आज हम उसी को ही आगे कंटिन्यू करेंगे अभी तक जो है हम स्चार्ट करते हैं एक्सरसाइज 3.2 देखो बच्चो हमें यहां पर कोश्चन दिया गया है तू फोर डिजीट नमबर का कोश्चन है जिसमें हमें देखो फर्स्ट कोश्चन दिया करना है इसमें हम हमारे से फिպ शब्टैक्ट करना हे 2348 बच्चो अब हमारे पास जो है चोटा है स्प्टैक्ट नहीया तो इसलिए हम क्या करेंगे तक के धिजीट से वं अरो लेंगे हमारे पास आया ध्यां पर principles यहां法 सब्सेंबीत करना है अगरी अब हमें जो है 15 में से 8 सब्ट्रेक्ट करना है काउंट करो बच्चो कितना आएगा नमबर यहां पर हमारे पास यहां पर आया 15 में से 8 माइनस करेंगे हमारे पास यहां पर आया 7 अब बच्चो हमने यहां पर 1 इसको यहां बोरो दिया था तो इसके पास कितना रह गया 9 है य ऐट में से फोर सब्प्राक्ट करना है में से फोर गए फ़ोर हम यहां फेसा थांडेड कीजित थांडेड कीजिट करना है हम इस görें से हमारे पास के तो हमारे पास के एंसर रहा motion से ध्यृूर 1447 देखो बच्चो हम हमें यहां पर second question दिया गया है सेम वैसे ही हमें जो है four digit number की subtraction दी गई है first number है 9,675 and second number है 2,346 तो हम first ones की दिजिस से ही start करेंगे समसे पहले देखो बच्चो five में से six subtract करने हैं नहीं कर सकते हम क्या करेंगे यहां पर borrow लेंगे हमारे पास यहां पर आया 15 अब हमें 15 में से six जो है वो less करने है बच्चो अब 15 में से six हमें माइनस करने है 15 में से six गए हमारे पास आया यहां पर nine अब हमें यहां पर इसने हमें हमने इसको यहां पर one borrow दी ती यहां seven था seven में से अब यहां पर रह गया 6, 6 में से 4 गए, क्या आया बच्छो, 2 6 में से 4 गए, 2 अब हमारे पास, यहां पर हमने इसको बोरो दे दी अब हम 100 के डिजीट पर चलते हैं यहां पर 6 दिया हुआ है, 6 में से 3 गए, 3 अब यहां पर 1000 के डिजीट है, 9 में से 2 गए क्या है बच्छो, 7 तो अब हमारे पास के आंसर आया 7,329 अब हमें बच्चों देखो second question दिया गया है arrange vertically and subtract हमें यहां पर नमबर दिया गया है 8,950 में से 4,232 subtract करना है सबसे पहले हम इसको क्या करेंगे vertically arrange करेंगे कैसे once की decision start करेंगे सबसे पहले देखो बच्चों यहां पर हमें देखना है बड 1000 तो 8,000 बढ़ा है तो first term यही नमबर यहां पर लिखेंगे once की decision start करेंगे सबसे पहले आएगा 0,10 की decision 5,100 की decision 9 and 1000 की decision 8 तो यह हमारा first number हो गया अब हमारे पास second number है second number में once की decision start करेंगे सबसे पहले आएगा 2,10 की decision 3,100 की decision 2 and 1000 की decision 4 यह हमने नमबर इसको vertically arrange कर लिया अब हम इसको subtract करेंगे सबसे पहले once की decision start करते हैं बच्चों देखो हमाँ पास 0 दिया हुआ, 0 में से 2 माइनस नहीं कर सकते हम यहाँ पे 1 जो है borrow करेंगे, borrow किया तो यहाँ पे आ गया 10, 10 में से 2 गए, 8 अब हमने इसने 1 यहाँ पे borrow किया है तो यहाँ 5 था अब इसके पास रह गया 4, 4 में से 3 गया 1, next हमारे पास है 9, 9 में से 2 गया 7, and हमारे पास है 8, 8 में से 4 गया 4, बच्चों हमारे पास answer आया 4718, तो यह थी हमारे exercise 3.2, जहाँ पे जो है हमेरी यहाँ पे once की digit पे जो है borrow करना था, अब हम start करते है exercise 3.3, इसमें जो है, हमें जो है अब borrow जो है, देखो बच्चों यहाँ पे है exercise 3.3, अभी तक जो हमने question किया, उसमें हमने सिरफ once की digit पे ही borrow लिया था, अब हम जो है, जो borrow आएगी हमारे पास, once की digit पे भी आएगी, और ten's की digit पे भी आएगी, कैसे देखो बच्चों स्चार्ट कर है, 6742, उसमें से हमें less करना है, 1085, तो once की digit से स्चार्ट करेंगे, सबसे पहले है, two, two में से five नहीं जा सकते, हमने यहाँ बोरो लिया, ten's की digit से, यहाँ पे आया, 12, अब हमें बाद 12 में से five गए, 12 में से five गए, हमारे पास आया, बच्चों देखो, यहाँ पर seven, चिक है, अब हमने यहाँ पे इसको one बोरो दिया था, यहाँ पे रह गया three, अब three में से eight भी नहीं जा सकते, तो हम क्या करेंगे, hundred क्वाली डिजिट से one बोरो लेंगे, यहाँ पे आ जाएगा, हमारे पास, 13, 13 में से eight गए, 13 में से eight गए, हमारे पास आया, बच्चों, five, तो अब यहाँ पे हमने hundred वाली डिजिट ने 10 को बोरो दिया था, seven है, इसके पास कितने रह गए, six, six में से zero गए, six, 1000 के डिजिट में, six में से one गए, five, तो हमारे पास क्या answer आया, five, six, seven, seven, देखो, यहीं पर हमें second question दिया गया है, सेम ऐसे ही है, हम करते हैं, one के डिजिट से start करते हैं, two में से seven नहीं जा सकता, हमने क्या किया, tenth के डिजिट से बोरो लिया, यहाँ है गया, twelve, twelve में से seven गए, 12 में से 7 गई क्या आया बच्छो हमारे पास 5 अब हमने यहां पे इसको 1 बोरो दिया था इसके पास रह गया 2 अब 2 में से 4 भी हम लेस नहीं कर सकते हमने 100 के डिजिट से बोरो लिया यहां रह गया 12 अब हमें 12 में से 4 जो है माइनस करनी है 12 में से 4 गए 8 अब देखो बच्छो हंडड़ वाली डिजिन दे 10 को बोरो दिया था इसके पास 5 था अब यहां पे क्या रह गया 4 तो 4 में से 0 गई 4 1000 के डिजिन में से 4 में से 2 गई च्छो हमारे पास क्या अंसर आया 2485 अब हमें देखो बच्छो यहां पर exercise 3.3 question number second दिया गया है arrange vertically and subtract हमें यहां पर question दिया गया है 3834 में से 2647 less करनी है देखो बच्छो पहले हम guess करेंगी कि सबसे बड़ा नंबर है वो कौन सा है यहां पर 3000 है यहां 2000 थे तो बड़ा कौन सा हुआ 3000 तो पहले हम यह वाला नंबर लिखेंगे वन्स के डिजिट से स्चार्ट करते हैं सबसे पहले आएगा four tens three eight hundred three thousand क्या नंबर आया 3834 अब second number है हमारे पास seven ones four tens six hundred and two thousand अब हम इसमें से यहां पर less करेंगे subtract करेंगे वन्स के डिजिट से ही स्चार्ट करेंगे सेम जैसे कर रहे हैं four में से seven नहीं आएगा हमने यहां पर one लिया बोरो यहां पर आ गए 14 अब 14 में से seven less करने है क्या आया बच्छों यहां पर seven यहां पर हमने इसको one बोरो दिया था इसके पास three है यहां पर रहे टू अब हम two में से four नहीं जाएंगे seven में से six गए one नेक्स है थाउजन की डिजिए three three में से two गया one हमारे पास answer आया 1187 तो बच्छों यह है हमारे पास exercise three point two question number one question number two exercise three point three question number one and question number two जैसे मैंने अभी आपको समझाया है सेम वैसे ही है यह आप सभी को exercise three point two and three point three जो है वो नोटबुक पे करनी है थैंक यू